News 18 इंडिया इन दोनों में पहले यमन से आये हूथी वे द्रोहियों के वीडियो को देख लीजे वो इस फायर पावर से अमेरिका और इसरेल दोनों को डराना चाहता है लेकिन इस स्वक्त पूरे पश्यमेशया में अमेरिका और इसरेल का फूपस इरान बन चुका है बाइडन की सेंडर कमांड एक्टिव हो चुकी है सीर्क्रेट एयर बेस से लगातार रात में उडान भरी जा रही है ये बात साफ है कि इराग और सीरिया के बाद अब अमेरिका का टार्गेट नमबर 3 इरान है लेकिन इरान पर अटैक कब होगा? कैसे होगा? हमला कितना खतरनाक होगा? इसका सिर्फ अंदासा लगाया जा रहा है ये राग में टेक आफ करने वाला विमान अमेरिका का सबसे खतरनाक लॉंग रेंज वाला बंब वर्शक है नाम है B1 बॉमर सीरिया और एराक पर बंबारी के लिए कितने बॉमर, कितने फाइटर जेट शामिल होए ये अभी तक नहीं बताया गया है लेकिन मिशन खत्प होने के बाद ये बात जाहिर कर दी गई कि अमेरिका ने सीरिया और एराक के अंदर 85 टार्गेट पर हमला किया लेकिन इनकी उड़ान लगातार जारी है और यही इस वक्त इरान का सबसे बड़ा डर है कि अगर बीवन बॉमर का रुख तेरान की दरफ कर दिया गया तो क्या होगा इराक में गुसा कैसे उबल रहा है उसकी तस्वीरें अमेरिका को परिशान जरूर करेंगी बगदाद में उन लोगों के जनाजे के साथ प्रदर्शन हुआ जो अमेरिका की एर स्ट्राइफ में मारी गए है इराक का दावा है कि कताय बेजबुला या हश्ट अल शाबी से जोड़े 16 लड़ाके अमेरिका की बंबारी में मारी गए है लोगों की हाथों में इनकी तस्वीरें और अमेरिका को मुदोर जवाब देने की मान की जा रही है सबसे बड़ी दिमांड ये है कि अमेरिका की फॉट पूरी तरह इराक से बाहर चली जाए हज्द, अल, शाबी और कतायब हेजबला इराक के वो मिलीशिया गुट है जिन्होंने आईसिस को मार कर खदेरने में बड़ी भूमी का अदा की दी यही वज़े है कि तब एरान ने भी इनकी पूरी मदद की थी इरान और अमेरिका के बीच अचानक से युद्ध वाला माहौल बन चुका है गाजा में हमास और इस्रेल की युद्ध के बाद अब पहले फोकस यमन पर केंडिट हुआ और अब इराक पर अमेरिका के बंबारी के बाद इरान को टार्गेट करने की मांग की जा रही है क्योंकि इराक और सीरिया में जो मिलीशिया इस वक्त अमेरिका के दुश्मन बन चुके हैं उनको इरान से ही पूरी मदद मिलती है ये बात तो खुद एरान भी पूरी तरह खारिच नहीं करता इराग और सीरिया पर बीवन बॉमर से तबाही मचा कर अमेरिका ने एरान को बहुत बड़ा मैसिद दिया अमेरिका अब एरान को बताना चाहता है कि वो इसी तरह तेरान पर, शिराज पर, सिस्तान, किर्बान पर और इस वहान पर बंबारी कर सकता है और उन्हें मिट्टी में मिला सकता है ऐसा अमेरिका एराग में सर्दाम के खिलाफ कर चुका है लीविया में गददाफी के खिलाफ कर चुका है अमेरिका चाहता तो ये बंबारी F-16 और F-15 जैसे विमानों से की जा सकती थी लेकिन अमेरिका ने B-1 सुपर बॉमर का इस्तेमाल किया यानी अमेरिका ने बता दिया कि वो चाहे तो अपने काउंटर स्ट्राइक का दर्जा 10 गुना बढ़ा सकता है और ऐसा वो B-1 जैसे बॉमर के जरीए बहुत आराम से कर सकता है अमेरिका के पास साथ से ज़्यादा B-1 बॉमर है ये 34,000 किलो पेलूर के साथ 24 क्रूज मिसाइल लेकर उड़ सकता है रफता तेड़ हजार किलोमेटर प्रतिगंदा B-1 बॉमर अमेरिका का सबसे भरोसे मन और उसकी बॉमर्स वाली फ्रीट का वर्क होर्स कहा जा सकता है जो सबसे तेज ओड़ कर दुनिया की किसी ही लोकेशन पर पहुँच सकता है ये ऐसा काला दैते है जो अकेले दम पर कई मोर्चों पर इरान की ताकत को एक जटके में ख़ट कर सकता है अमेरिका की बॉमर वाली ताकत भी आपको दिखाते हैं क्योंकि इरान के खिलाफ तनाव का लेबर अब पाइडल की नाक से उपर जा रहा है ऐसे में सवाल है कि क्या वक्त आ गया है कि अमेरिका अपने सबसे खतरनाग बॉमर्स को सबसे बड़े मेशन के लिए तैनात करने पर मजबूर हो जाएगा भीवन से बंबारी करके अमेरिका ने दिखा दिया है कि वो ऐसा करने से हेच केगा नहीं सवाल है कि क्या अमेरिका वाकरी नया युद्ध करने के लिए तैयार है क्या वक्त आगया है कि अमेरिका ने जो गलती योकरेन को लेकर की है उसे एरान के साथ नहीं दोराएगा paradox यानि वो खुलब खुला जंग करेगा अमेरिका के कौन-कौन से बॉमर किसी भी वक्त किसी भी डिप्लामेंट के लिए तैयार है ये भी देख लीज़े B-52 को देखिए अमेरिका का सबसे पुराना लेकिन सबसे खदरनाग बॉमर जब ये रनवे पर चलता है तो और ज्यादा विद्भनसक नजर आता है आठ एंजिन की पावर से उड़ने वाला B-52 दोनिया का सबसे पुराना और सबसे खदरनाग बॉमर माना जाता है साट के दशक में अमेरिकी एरफोर्स का हिस्सा बनने के बाद इससे लगाता आधुनिक बनाया गया और यही वज़य है कि साट साल बाद आज भी ये उड़ान भर रहा है B-2 को देखिए अमेरिका का स्टैप यानी रैडार की पकड़ में ना आने वाला बॉमर और P-1 को तो आपने देखी लिया है अमेरिका के सुपर सोनिक बाउमर को कुछी घंटों के नोटिस पर दोनिया में कहीं भी मिशन के लिए भेजा जा सकता है अमेरिका और इरान के बीच तनाव इस लेबल पर पहुँच चुका है कि डर है कि एक नया खाड़ी युद बहुत जल्दी शुरू हो सकता है इसलिए सवाल है क्या इराक और अमेरिका के बाद अब इरान और अमेरिका की जंग होगी और हुई तो इसका दायरा कहां तक पहलेगा अमेरिका और इरान का युद क्या वर्ल्ड वार में तब्दील हो सकता है यही सबसे बड़ा सवाल और डर भी है इनी सब बातों से इस सुवक्त खाड़ी देशों में तनाओ बहुत ज़्यादा है यमन से हूथी विद्रोहियों के नए वीडियो से तनाओ के लेवल को समझा जा सकता है हूथी मिलीशिया ने अपनी ट्रेनिंग दिखाई यह वीडियो उसने अमेरिका और इस्रेयल के लिए बनाया है हूथी ने रॉकेट फायर करके दिखाए है हूथी ने अपने ड्रोन ओडा कर दिखाए है हूथी विद्रोहियों ने दिखाए है क्योंकि बाम कितने सठीक तरीके से निशाने पर गिरते है जगे जगे टार्गेट पर इस्रेयल का छंडा बताता है क्यों हूथी मिलीशिया के टार्गेट पर इस्रेयल सबसे बड़े दुश्मन की तरह है हूथी विद्रोहियों के टैंक T-72 भी इस युद्धा भ्यास में शामिल है उसकी स्पेशल पोर्स भी किसी मिलिटरी पोस्ट पर हमला करके दिखा रही है जो गमी टार्गेट है वहाँ अमेरिका और इस्रेयल के चंडे लगेगे यमर इस वक्त अमेरिका और बिटर्ट दोनों के टार्गेट पर है लाल सागर में अमेरिका और बिटर्ट के कार्गो जहाजों पर मिसाइल हमले हो रहे है और यही वज़य है कि बिटर्ट की वाइब सेना अपने खतरनाग फाइटर जेट यूरो फाइटर टाइफून को बम से लैस कर रही है इस जहाज को हूठी वे दोहियों का टार्गेट खत्म करने के लिए तैयार किया जा चुका है यह लेजर गाइड़ेट बम है ऐसे ही बाइजरेल ने घाजा पर इस्तेमाल किया है और अब इनसे ही बिटर्टन यमन पर हमला करने के लिए बेकरार है इस जहाज कर रही है